विपक्ष और विभिन्न संगठनों की आलोचनाओं के बावजूद जनता की नज़रों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता कोविड 19 महामारी के बाद चरम पर है। ऐसे समय में जब सरकारी व गैर सरकारी एजेंसियों के आंकड़े महंगाई और बेरोजगारी के विकट हालात बता रहे हैं, हर तीन में से दो भारतीयों का मानना है कि पीएम मोदी ने दूसरे कार्यकाल के पहले तीन वर्षों में अपेक्षा के अनुरूप या बढ़कर काम किया। मोदी सरकार ने महामारी की तीन लहरों में प्रभावी काम किया, आर्थिक सुधार अच्छे हुए, जिससे लोगों ने अच्छी रेटिंग दी। कोविड 19 टीकाकरण, रूस यूक्रेन युद्ध में भारत की तटस्थता, विश्व में भारत के बढ़ते प्रभाव, आतंकी घटनाओं में कमी से भी रेटिंग अच्छी मिली। चौसठ हजार नागरिकों के बीच लोकल स्किल नामक एजेंसी के सर्वे में ये दावे किए गए हैं। प्रशांत महासागर क्षेत्र के 10 द्वीपीय देशों को साधने की चीन की कोशिशों को करारा झटका लगा है। हाल ही में सोलोमन द्वीप के साथ सुरक्षा करार कर अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों की चुनौती बढ़ाने वाले चीन को 10 देशों के साथ करार की उम्मीद थी, लेकिन किसी समझौते पर सहमति नहीं बन सकी। चीन के विदेश मंत्री वांग यी इन दिनों सात द्वीपीय देशों की यात्रा पर हैं। ऐसे में इन देशों के साथ करार न हो पाना चीन के लिए करारा झटका है। समुद्री क्षेत्र में चीन और पाकिस्तान की चुनौती से निपटने के लिए भारत बड़ी तैयारी में है। इसके लिए वह एशिया का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा बना रहा है। कर्नाटक के करवार क्षेत्र में बनने वाला यह नौसैनिक अड्डा बेहद खास होगा, जहां से चीन और पाकिस्तान दोनों पर नजर रखी जा सकेगी। राष्ट्रपति 4 जून को गोरखपुर पहुंच रहे हैं। गीता प्रेस के कार्यक्रम के साथ ही उनका संत कबीर की परिनिर्वाण स्थली मगहर जाने का भी कार्यक्रम है। राष्ट्रपति इस दौरान आर्ट पेपर पर प्रकाशित श्री रामचरितमानस और गीता प्रेस के संस्थापक जयदयाल गोयनका द्वारा गीता पर टीका तत्व विवेचनी का भी विमोचन करेंगे। साथ ही सौ बच्चों के साथ लाइट एंड साउंड शो का आनंद भी उठाएंगे। शेयर बाजार में पिछले कई दिनों से जारी तेजी पर इस कारोबारी हफ्ते के दूसरे दिन आज ब्रेक लग गया। आज दोनों इंडेक्स लाल निशान पर खुले। जानकारों के मुताबिक निवेशकों की मुनाफा वसूली के चलते बाजार में गिरावट के साथ कारोबार की शुरुआत हुई है। आज देश के 24 राज्यों के लगभग सत्तर हजार पेट्रोल पंप तेल विपणन कंपनियों से पेट्रोल डीजल नहीं खरीदेंगे। पंप मालिकों का कहना है कि पेट्रोल डीजल की खुदरा कीमतें बढ़ने के बाद पेट्रोलियम कंपनियां जमकर फायदा ले रही हैं, लेकिन डीलर्स के कमीशन में कोई इजाफा नहीं किया गया है। उत्तर प्रदेश के बरेली में आज भीषण सड़क हादसा हुआ। फतेहगंज पुलिस स्टेशन इलाके में एक कैंटर और एम्बुलेंस के बीच हुई जोरदार टक्कर में सात लोगों की मौत हो गई।